श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन में जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है। इसलिए चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को प्रभावित करती है और उसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं, आपका राशिफल इस दिन कैसा रहेगा। दोस्तों, इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में पंचम भाव में गोचर करेंगे, जिसके कारण इस समय में आपको अचानक से धन लाभ हो सकता है। गुप्त धन की प्राप्ति भी हो सकती है। इस दिन आप पर धन की वर्षा होने की पूरी संभावना रहेगी। आप जितना कमाते हो उससे ज्यादा कमाने में कामयाब हो सकोगे। इस समय में आपके इनकम में, मुनाफे में आपको बढ़त जरूर दिखेगी। ये दिन आपके लिए काफी शुभ रहेगा। शेयर्स, लॉटरी और सट्टे में इंटरेस्टेड लोगों के लिए भी ये दिन काफी लकी साबित हो सकता है। इस समय पर चंद्रमा लाभ स्थान पर दृष्टि डाल रहे हैं, उस वजह से हर काम में मुनाफा होता नजर आ रहा है। इस समय में व्यापारी काफी व्यस्त रहेंगे। ऊंचाइयों को छूने का मौका इस समय में आपको मिल सकता है। इस समय में नौकरी करने वाले लोग नाम और पैसा दोनों कमाएंगे। आपके आसपास काम करने वाले आपके सहकारी आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। इस समय में इंक्रीमेंट या किसी तरह की बोनस मिलने का योग भी बन रहा है। दोस्तों, अपने जीवन की या फिर किसी भी कार्य से जुड़ी कोई प्लानिंग आपको करनी है तो ये समय आपके लिए बेहतरीन है। जी हाँ, इस समय का लाभ जरूर उठाएं। इस समय में किसी भी चीज से जुड़ी प्लानिंग जरूर करें। प्लान करने से आज आपको सफलता जरूर मिलेगी। इस समय में मैरिड लाइफ में मधुरता आएगी, प्यार और आनंद भरा माहौल रहेगा। लव रिलेशनशिप के लिए भी दिन बहुत बढ़िया साबित होगा। चंद्रमा के पंचम भाव में होने से जो लोग सिंगल है उन्हें अच्छे और नए रिश्ते बनाने में कामयाबी मिलेगी। नया पार्टनर आपको इस समय में मिल सकता है। जो लोग अविवाहित है उनके लिए अच्छे प्रस्ताव आने की संभावना बनी हुई है। तो दिन पूरी तरह से आपके ही फेवर में रहेगा। अगर इस समय में स्टूडेंट्स की बात करें तो चंद्रमा काफी अच्छी पोजीशन में है। चंद्रमा स्टूडेंट्स पर कृपा बरसा रहे हैं। आज आपका मन शांत रहेगा, पढ़ाई में अच्छे से कंसंट्रेट कर पाओगे। इस समय में आपको आपके गुरुओं का और आपके परिवार का पूरा सपोर्ट प्राप्त होगा। इस समय में अगर कोई एग्जाम आती है तो आप उसे अच्छे से क्लियर कर पाओगे। दिन आपके लिए शुभ रहेगा, इसका फायदा जरूर उठाएं। दोस्तों, संतान सुख के हिसाब से भी ये दिन काफ़ी अच्छा जाने वाला है। आपके घर में इस समय में संतान की तरफ से कोई अच्छी खबर भी सुनने को मिल सकती है और जो लोग संतान सुख से वंचित हैं उन्हें इस समय में संतान की प्राप्ति हो सकती है। इस समय में आपकी काम करने की गति बढ़ेगी, आप उत्साह और जोश में नजर आओगे। इस समय में अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें, सेहत की बात करें तो इस समय में आपकी सेहत बहुत बढ़िया रहेगी। अगर आप कहीं घूमने फिरने का प्लान बना रहे हो तो जा सकते हो। यात्रा सुखद रहेगी, सफल रहेगी। इस समय में आप काफ़ी एनर्जेटिक रहोगे, स्वस्थ और मस्त रहोगे। दोस्तों, सुबह टहलने जरूर जाए। सुबह का टहलना हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। साथ ही अपने खान पान पर नियंत्रण रखें।
आप स्वस्थ रहे और आपके अपनों को भी स्वस्थ रखें। इस दिन आप लाल रंग का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए शुभ रहेगा और एक नंबर इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।